हेलो एवरीवन, हम CLASS 7 MATHS CHAPTER 6 कर रहे थे जिसका नेम था the triangle and its properties, और ये स्ट्रिक्टली हम NEW BOOK के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। देखिए इसकी EX.6.5 कंप्लीट करना हमने स्टार्ट किया था, जिसकी प्रीवियस वीडियो में क्वेश्चन 3 तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 4। बाकी सारी वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगी। क्वेश्चन 4 में लिखा हुआ है which of the following can be the side of a right triangle. करें कि यहाँ पे तीन साइड दी हुई हैं, 1, 2 एंड 3, और ये हमें पता करना है क्या ये तीनों साइड राइट एंगल की साइड है या नहीं है। अगर है तो देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, in the case of right angle triangle. कहते हैं अगर राइट एंगल ट्राइंगल की ये साइड निकलती है तो आइडेंटिफाई करो, आइडेंटिफाई द राइट एंगल, क्योंकि ये राइट एंगल ट्राइंगल की साइड्स निकलेंगी तो उसमें एक राइट एंगल भी होगा। तो अगर ये साइड राइट एंगल ट्राइंगल की निकलती है तो हमें राइट एंगल भी बताना है कि राइट एंगल कौन सा होगा। अब यहाँ पे हमें देखने वाली बात ये है कि हम पहचाने कैसे कि ये राइट एंगल ट्राइंगल की साइड्स हैं या नहीं है। तो अभी अभी हम इस कंप्लीट एक्सरसाइज में पढ़ते आ रहे हैं पाइथागोरस थ्योरम को। पाइथागोरस थ्योरम हमारी होती क्या है, H square is equal to P square plus B square. तो इससे हमें पता ये चलता है कि सबसे पहले राइट एंगल ट्राइंगल में ही हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर। और अगर पाइथागोरस थ्योरम सिर्फ राइट एंगल ट्राइंगल में हम लगा सकते हैं तो इसका एक एल एच एस होता है और एक होता है हमारा क्या, ये आर एच एस। तो अगर हमारा परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर किसके इक्वल हो जाए, हाइपोटेनियस के स्क्वायर के, तो इसका मतलब ये कंफर्म हो जाएगा कि वो राइट एंगल ट्राइंगल ही है। थोड़ी प्रोसेस समझेंगे तो और अच्छे से आपको क्लियर होगा, आप बस देखते जाइए। एक हमारे लिए कहीं पर ये लिखा हुआ नहीं है कि ये ट्राइंगल ए बी सी है, पी क्यू आर है, एम एन ओ है, तो हम अपनी मर्जी से क्या करेंगे, इनकी नेमिंग करेंगे। सबसे पहले हम इसका पहला पार्ट करते हैं। तो देखिए ध्यान से, फर्स्ट पार्ट में क्या लिखा हुआ है हमारे लिए, तीन साइड दी दी है हमारे लिए, एक दी है 2.5 सेंटीमीटर, सेकंड दे दी है 6.5 सेंटीमीटर और थर्ड साइड दी हुई है 6 सेंटीमीटर। हम पहले ट्राइंगल बनाते हैं। क्लियर। अभी हम मान के चलते हैं कि ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है। क्लियर। अभी हमें पता नहीं है, कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन हमें आ, मान के चलना है कि ये suppose this is a right angle triangle. Clear. तो अब क्योंकि राइट एंगल ट्राइंगल है तो एक राइट एंगल भी होगा, तो हमने मान लिया ये है। आप एक बात याद रखेंगे कि अगर राइट एंगल ट्राइंगल होता है तो उसकी सबसे जो बड़ी साइड होती है वो हमेशा हाइपोटेनियस ही होती है। क्लियर। तो यहाँ से हमें राइट एंगल ट्राइंगल दिख रहा है, ये हाइपोटेनियस, ये परपेंडिकुलर हो जाएगी और ये बेस हो जाएगी। क्लियर। अब इन, इन तीनों साइड में से सबसे बड़ी साइड कौन सी है हमारी, साफ साफ देखने को हमें मिल रहा है कि सबसे बड़ी साइड है 6.5। तो हम मान लेंगे कि ये जो हाइपोटेनियस है वो मैं लेकर के चलता हूँ 6.5 वाली, ठीक है, 6.5 सेंटीमीटर।
क्लियर। और अब बची हुई दो साइड जो है वो मेरी एक परपेंडिकुलर हो जाएगी और एक मेरी बेस हो जाएगी। तो ये आपकी मर्जी है, आपको किसको परपेंडिकुलर लेना है किसको बेस लेना है, क्योंकि अभी हमें कुछ नहीं पता है। तो हम ये 2.5 ले लेते हैं परपेंडिकुलर को आप, और ये बेस ले लेते हैं 6 सेंटीमीटर को। क्लियर, आई होप आपको इतना क्लियर हुआ होगा। अब हम इसमें क्या लगाते हैं, पाइथागोरस थ्योरम। हम जानते हैं अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम, ये भी लिख देते हैं अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस, पाइथागोरस थ्योरम, क्योंकि पाइथागोरस थ्योरम सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल में लगती है। हम जानते हैं H square is equal to P square plus B square, ये सब जानते हैं हम। तो इसमें एक एल एच एस होता है और एक आर एच एस होता है। ये है मेरा एल एच एस और ये है मेरा R H S, left hand side और राइट हैंड साइड। अब लेफ्ट हैंड साइड को मैं सॉल्व करूंगा, फिर राइट हैंड साइड को सॉल्व करूंगा, और अगर ये दोनों एक दूसरे के इक्वल आ जाते हैं इसका मतलब ये राइट एंगल ट्रायंगल है। तो सबसे पहले हम एल एच एस लेते हैं। एल एच एस इस पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग एच स्क्वायर है, तो एच स्क्वायर लिख देते हैं, ठीक है। अब एच स्क्वायर में क्या आ जाएगा हमारा 6.5, ठीक है, 6.5 का स्क्वायर, तो मैं यहाँ पे इक्वल्स टू 6.5 का स्क्वायर कर देता हूँ। अब 6.5 का स्क्वायर मतलब मुझे दो बार 6.5 मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। काफ़ी सारे बच्चों को इसमें भी प्रॉब्लम जाती है कि 6.5 का स्क्वायर अगर मुझे निकालना है तो मुझे 2 टाइम्स 6.5 इंटू 6.5 करना पड़ेगा, पॉइंट की दिक्कत होती है। तो आप क्या करिए, सबसे पहले पॉइंट को भूल जाइए, क्लियर। अगर मैं पॉइंट को हटा दूं तो ये बन जाएगा मेरा 65, और एक और जो मुझे 65 को 65 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मैं आपको सिंपलेस्ट तरीका बता रहा हूँ कि पॉइंट से निपटने का तरीका क्या है। सबसे पहले मल्टीप्लाई कर दो, फाइव फाइव जा हमारा क्या हो जाएगा 25, फाइव फाइव जा 25, फाइव सिक्स जा 30, 30 plus two thirty two, clear. After this what we have to do is multiply करेंगे सिक्स को फाइव से, सिक्स फाइव जा थर्टी और सिक्स सिक्स जा thirty six, thirty six plus three thirty nine, clear. Add कर देंगे five two nine plus three twelve और four, four to to five आ रहा है मेरा, क्लियर। अब आपको पॉइंट को प्लॉट करना है, ठीक है। तो पॉइंट को हम कहाँ पर लगाएंगे वो ध्यान से समझिए आप। अगर आप देखें क्वेश्चन में इस पॉइंट के बाद एक नंबर था और इस पॉइंट के बाद भी एक नंबर था, मतलब दो नंबर हो गए मेरे पॉइंट के बाद। तो जो हमारा फाइनल आंसर आया है इसमें भी आपको कुछ इस तरीके से लगाना पड़ेगा पॉइंट कि पॉइंट के बाद दो नंबर आ जाएं, क्योंकि एक पॉइंट इसका मीन्स एक नंबर इसका और एक नंबर इसका। तो आप कहाँ पर लगा देंगे, यहाँ पर लगा देंगे। इस टू के बाद येलो कलर से आपको दिख रहा होगा ये दो पॉइंट है, मीन्स 42.25 आ जाएगा मेरा, क्लियर। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ 42.25, क्लियर। वैसे हमारा ये पॉइंट नहीं है कि हम आ, कि किस तरीके से हम इनको मल्टीप्लाई करें, वो तो मैंने आपको यहाँ पे साइड में बताया है। क्लियर। और अच्छे से जानना है तो हमने एक चैप्टर पढ़ चुका है फ्रैक्शन एंड डेसिमल्स। क्लियर, तो उसको भी आप कवर आउट कर सकते हैं, how to multiply point values. इसके बाद हमें देखना है, देखिए हमारा एल एच एस तो हो गया जो कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर था। अब हम ले लेते हैं R H S. R H S देखें तो ये है P square plus B square, तो इसको भी हम लिख लेते हैं। पहले हम हेडिंग डालेंगे क्या, यहाँ पे आर एच एस, और हम लिखेंगे यहाँ पे P square plus B square, perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो यहाँ पे अगर हम देखें पी जो है मैंने अभी बताया था आपको 2.5 है, तो यहाँ पे मैं 2.5 लिख देता हूँ, उसका स्क्वायर करना है हमें। और बेस अगर हम देखें तो क्या है हमारे लिए 6 है, तो बेस की जगह हम क्या लिख देंगे, 6 लिख देंगे, 6 का स्क्वायर। ठीक है, अब हमें फिर से वही प्रॉब्लम कि 2.5 इंटू टू पॉइंट फाइव करना पड़ेगा। तो देखिए ध्यान से 25 इंटू ट्वेंटी फाइव मान लो पॉइंट को हटा दो तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फाइव, तो फाइव टू जा टेन प्लस टू ट्वेल्व, फिर इसके बाद हमारा क्या आ जाएगा टू फाइव जा टेन, वन कैरी जीरो इधर, टू टू जा फोर प्लस वन फाइव, तो five two six hundred twenty five आ गया। अब मुझे पॉइंट लगाना है, तो अगर आप देखेंगे कि मैंने 2.5 point five into two point five करना था, मैंने पॉइंट हटा करके मल्टीप्लाई किया तो एक पॉइंट के बाद यहाँ नंबर है, एक पॉइंट के बाद एक नंबर है, मीन्स पॉइंट के बाद एक एक नंबर है, तो टोटल दो नंबर हो गए। तो यहाँ पे मैं सिक्स के बाद लगा दूंगा क्योंकि इसके बाद दो नंबर हो जाएंगे मेरे। क्लियर, तो इसका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव। क्लियर, और इसको तो हम इजीली कर सकते हैं, सिक्स का स्क्वायर क्या होता है, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स होता है मेरा, तो मैंने कर दिया। अब यहाँ पे बीच में मैंने मल्टीप्लाई लगा दी, यहाँ पे हमें क्या करना है, प्लस करना है। अब इन दोनों को हमें ऐड करना है। अब ऐड करने का भी तरीका आपको आना चाहिए, कैसे करेंगे इनको ऐड, देखिए साइड में सिक्स पॉइंट टू फाइव है सबसे पहले तो, और यहाँ पे थर्टी सिक्स में तो पॉइंट है ही नहीं, तो थर्टी सिक्स पॉइंट जीरो जीरो तो मैं लिख सकता हूँ ना। अगर किसी भी नंबर में पॉइंट नहीं होता तो उसके आगे पॉइंट लगा करके जीरो लिख सकते हैं। और इनको ऐड करने का तरीका क्या होता है हमारा कि पॉइंट के नीचे पॉइंट आता है, थर्टी सिक्स पॉइंट जीरो जीरो। ठीक है, ये भी हमने सीखा था जूनियर क्लासेस में। फाइव प्लस जीरो हमारा फाइव हो जाएगा, टू का टू आ जाएगा, सिक्स प्लस सिक्स होता है हमारा ट्वेल्व, और थ्री प्लस वन हो जाएगा फोर। फोर्टी टू पॉइंट टू फाइव आ रहा है मेरा R H S, forty two point two five मेरा आ रहा है आर एच एस। और अगर हम एल एच एस देखें, एल एच एस हमारा क्या आ रहा था फोर्टी टू पॉइंट टू फाइव, तो एल एच एस मेरा फोर्टी टू पॉइंट टू फाइव है और आर एच एस भी मेरा फोर्टी टू पॉइंट टू फाइव है, मतलब दोनों इक्वल है। तो हम यहाँ लिखेंगे L H S equals to R H S, ये मेरा आ रहा है, है ना। So since, since L H S is equals to R H S, ये हमारा आ रहा है, hence the given side, the given sides are of are of right angle triangle, ये भी लिखना है, राइट एंगल्ड ट्राइंगल, ठीक है, ये भी आप पे आना चाहिए। ये सब रफ वर्क है ये साइड वाला, ठीक है। अब यहाँ से हमारे लिए क्या समझ में आया कि राइट एंगल ट्राइंगल, अब ये तो कंफर्म हो गया कि these given sides are the sides of right angle triangle, लेकिन इसका एक और पार्ट है इस क्वेश्चन का, in the case of right angle triangle. अब ये सेटिस्फाइड हो गया, कहने लगे कि अगर ये राइट एंगल ट्राइंगल आप कंफर्म कर लेते हो तो आइडेंटिफाई करो कि राइट एंगल कौन सा होगा, ठीक है। तो हमने क्योंकि ये वाला डायग्राम बनाया था, क्लियर, ये वाला हमने डायग्राम बनाया था, हमने कंसीडर किया था ये वाला, तो हमने इसके नेमिंग कर लेते हैं क्योंकि हम नेमिंग के बेसिस पर ही तो बता पाएंगे कि कौन सा राइट एंगल ट्राइंगल है। तो सपोज करो कि हम इसकी अगर नेमिंग करते हैं तो मैं इस, इस वाले पॉइंट को ए दे देता हूँ, इस वाले पॉइंट को, अ, पी क्यू आर दे देते हैं क्योंकि बी ऑलरेडी हमने लेकर के रखा है। तो इस वाले पॉइंट को मैं पी दे देता हूँ, अ, पी भी लेकर के रखा है, एम ले लेता हूँ, ठीक है, एम एन ओ। सपोज करो कि ये ट्राइंगल एम एन ओ है। ये मैं क्यों ले रहा हूँ नेमिंग, क्योंकि मुझे बताना है कि कौन सा राइट एंगल है, ठीक है। तो एम एन ओ मैंने ये कंसीडर कर लिया ट्राइंगल। तो हम जानते हैं हाइपोटेनियस के सामने वाला जो एंगल होता है वो राइट एंगल होता है हमेशा, आप ये याद रखना, हाइपोटेनियस के सामने वाला राइट एंगल और राइट एंगल के सामने वाली साइड हाइपोटेनियस, क्लियर। तो इससे हमें समझ में आ रहा है कि ये वाला जो एंगल है वो है राइट एंगल और इसका नेमिंग क्या हो जाएगा, M N O, angle M N O is a right angle. तो हम लिखेंगे यहाँ पे according to the diagram, according to diagram, ठीक है, एक second, diagram angle M N O is a right angle, ठीक है। डायग्राम के अकॉर्डिंग एंगल एम एन ओ हमारा, एम एन ओ हमारा राइट एंगल है। Are you getting this? तो यही इस तरीके से ये थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है। सबसे पहले तो हमें वेरीफाई करना है कि ये है भी या नहीं है राइट एंगल ट्रायंगल। जब वेरीफाई हो जाता है तो हमें फिर ये भी बताना है कि ये राइट एंगल, आ, है कौन सा इन, इस ट्रायंगल में, और वो भी नाम हमें खुद से ही देने हैं। क्लियर? तो ये रहा बच्चों QUESTION 4 का फर्स्ट पार्ट। अब हम करते हैं सेकंड पार्ट। देखिए सेकंड पार्ट में 2, 2 और 5 सेंटीमीटर की साइड्स हैं ट्राइंगल की, ये मैंने यहाँ पे बना ली हैं। सबसे पहले हम एक ट्राइंगल बना लेते हैं, राइट एंगल, वो भी ये बनाया हमने राइट एंगल ट्राइंगल, और सपोज करो कि ये है, और इसका अगेन हम नाम दे देते हैं एम एन ओ। और यहाँ पे हम जानते हैं कि राइट एंगल के सामने वाली जो साइड होती है वो हाइपोटेनियस होती है, तो हाइपोटेनियस हमने मान ली फाइव। याद रखिएगा अभी ये कंफर्म नहीं है कि ये राइट एंगल ट्राइंगल है भी या नहीं, लेकिन हमें सॉल्व करने के लिए ये कंसीडर करना होगा। क्लियर। उसके बाद हमें एक लेनी, ये तो हाइपोटेनियस हो गई हमारी कंफर्म, एक ले लेते हैं परपेंडिकुलर और एक ले लेते हैं बेस। तो ये तो टू टू है, तो परपेंडिकुलर मैं ले लेता हूँ ये टू और बेस ले लेता हूँ ये मैं टू। फिर पाइथागोरस थ्योरम लगा दो, पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। तो पाइथागोरस थ्योरम हम जानते हैं क्या होता है, H square is equal to P square plus B square, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, एल एच एस ले लेंगे। एल एच एस हमारा क्या है, एच स्क्वायर है, और H square according to this diagram हमने लेकर के रखा है फाइव, तो फाइव का स्क्वायर, अब फाइव का स्क्वायर मतलब फाइव इंटू फाइव मतलब ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, क्लियर। स्क्वायर याद रखना। अब हम लेंगे R H S, R H S क्या होता है हमारा, P square plus B square होता है। तो पी है हमारा क्या, टू का स्क्वायर, और बी भी हमारा है टू, देख लो पी भी टू है और बी भी टू है, तो ये कर देते हैं। तो टू का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर मतलब टू टू जा फोर और टू टू जा फोर, ठीक है। तो फोर प्लस फोर करना पड़ेगा, four plus four is equals to eight. तो आर एच एस हमारा क्या आ गया बच्चों, एट आ गया। एल एच एस हमारा क्या आया, ट्वेंटी फाइव आया। तो क्या एल एच एस और आर एच एस इक्वल है, नहीं है। तो हम लिखेंगे since since L H S is not equals to R H S, ये नॉट इक्वल्स टू का साइन होता है, याद रखना, ठीक है। Since L H S and R H S are not equal, therefore the given side, the given sides are not of a right, right angled, angled, one minute, angle triangle, ठीक है। ये आ गया हमारा आंसर। तो अब क्योंकि राइट एंगल ट्राइंगल है ही नहीं है, तो ये हमारी जो एजम्पशन थी ये वाला राइट एंगल ट्राइंगल होगा ही नहीं, क्लियर। लेकिन सॉल्व करने के लिए तो बनाना पड़ेगा हमारे लिए, इसलिए मैंने बना भी दिया था, क्लियर। तो इसका ये राइट एंगल हटा देना। अब ये हो गया हमारा बच्चों सेकंड वाला पार्ट। अब हम करते हैं थर्ड वाला पार्ट। देखिए ध्यान से, थर्ड वाला पार्ट मैंने लिख लिया है, ये रहा हमारा थर्ड पार्ट। अगेन हमें क्या करना है, सबसे पहले एक राइट एंगल ट्राइंगल बना लेना है। तो मैं बना लेता हूँ ये राइट एंगल ट्राइंगल के एजम्पशन में लेकर के चलना पड़ेगा। सबसे बड़ी साइड हो जाएगी हाइपोटेनियस, तो सबसे बड़ी है 2.5। तो हाइपोटेनियस मैं क्या कंसीडर करके रख रहा हूँ, 2.5 सेंटीमीटर, ठीक है। इसके बाद आपकी मर्जी है कौन को परपेंडिकुलर लेना है किसको बेस लेना है, वो आप पे डिपेंड है। तो मैं 2 सेंटीमीटर परपेंडिकुलर को मैं ले लेता हूँ 2 सेंटीमीटर ये वाला, और बेस को ले लेता हूँ मैं 1.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो b is equals to मेरा हो गया 1.5 सेंटीमीटर, और ये एम एन ओ मैं लेते ही आ रहा हूँ, तो एम एन ओ एक ये मैंने ट्राइंगल कंसीडर कर लिया। अब लिखेंगे Pythagoras theorem, क्या होती है पाइथागोरस थ्योरम? पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। तो इसमें हमारा हो जाएगा H square is equals to P square plus B square, ठीक है। अब हम लेंगे एल एच एस सबसे पहले, सबसे पहले ले लो L H S. L H S हमारी होती है एच स्क्वायर के इक्वल, ये हमारी L H S Pythagoras theorem के अकॉर्डिंग। तो L H S H square मतलब 2.5 का स्क्वायर करना पड़ेगा मुझे, तो मैं लिख देता हूँ 2.5 का स्क्वायर। अब 2.5 का स्क्वायर करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, 2.5 का स्क्वायर करने के लिए 2 टाइम्स मुझे 2.5 इंटू 2.5 करना पड़ेगा। लेकिन मैं बोला आपसे कि पॉइंट आप क्या करोगे, भूल जाएंगे, तो आप डायरेक्ट किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 25 इंटू 25। इनको मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा 625 जब आप मल्टीप्लाई करेंगे। और आप जानते हैं कि कितने पॉइंट के बाद अपन को लगाना है। जब मैं 2.5 इंटू 2.5 कर रहा रहता हूँ तो पॉइंट के बाद यहाँ एक नंबर, पॉइंट के बाद यहाँ एक नंबर, मतलब टोटल पॉइंट के बाद दो नंबर लगने चाहिए। तो यहाँ पे जब आंसर आए मेरा तो मैं कहाँ पर लगाऊंगा, इस पॉइंट के बाद दो नंबर। क्लियर? तो 6.25 मेरा मल्टीप्लाई करने के बाद आंसर आ जाएगा। तो एल एच एस मेरा 6.25 आया। अब हम आर एच एस निकाल लेते हैं। जब आप आर एच एस निकालेंगे तो ये देखिए मुझे क्या देना चाहिए, P square plus B square. अब आप अगर ध्यान से देखेंगे तो परपेंडिकुलर है मेरी 2 और बेस है हमारी 1.5, मतलब 2 का स्क्वायर प्लस 1.5 का स्क्वायर। तो मैं लिख देता हूँ 2 का स्क्वायर प्लस 1.5 का स्क्वायर। अगेन 2 2 जा तो मेरा 4 हो जाएगा, 1.5 का स्क्वायर करेंगे तो 2.25 आ जाएगा। ठीक है, ये आप खुद से करके देखना। अब इसको ऐड करना है आपको, तो 4 के आगे कुछ नहीं है तो पॉइंट जीरो जीरो में लगा सकता हूँ। ठीक है, आप जानते हैं पॉइंट, जब पॉइंट डेसिमल वाली वैल्यूज कैसे ऐड होती है, पॉइंट के नीचे पॉइंट आना चाहिए। तो यहाँ पे 2.25 इस तरीके से। ठीक है, ऐड में भी आप गलती कर सकते हो। तो इसको ऐड करेंगे तो zero plus five five, zero plus two two, four plus two six, six point two five. तो यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा, 6.25। तो आर एच एस मेरा 6.25 आ गया। तो अगर आप देखेंगे तो एल एच एस भी मेरा क्या है, 6.25 है, आर एच एस भी मेरा कितना आया है, 6.25। तो हम यहाँ पे लिखेंगे L H S equals to R H S. Hence the given side, the given sides are of, are of right angle triangle, right angled triangle. ठीक है, ये गिवन साइड है राइट एंगल ट्रायंगल की। अब क्योंकि ये कंफर्म हो चुका है ये राइट एंगल ट्रायंगल है, तो हमें राइट एंगल भी बताना है। तो आप जानते हैं हाइपोटेनियस के सामने वाला राइट एंगल होता है, तो इस बेसिस पर हमारे लिए एम एन ओ जो होगा वो राइट एंगल होगा। Angle M N O is a right angle, right and means right angle at Right angled at angle M N O, ठीक है। फ्रॉम अकॉर्डिंग टू डायग्राम हमने ये ले लिया है जो हमने बनाया था डायग्राम। क्लियर? तो बच्चों ये हो गया हमारा क्या, थर्ड वाला पार्ट भी कंप्लीट, और हमारा हो चुका है क्वेश्चन नंबर 4 भी कंप्लीट। इसके बाद देखेंगे हम क्वेश्चन नंबर 5 नेक्स्ट वीडियो में। आ, सारी वीडियोस की लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में। कोई भी डाउट रहे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। इस, इस चैप्टर के सिर्फ, अ, 4 क्वेश्चंस रिमेनिंग है, वो सारे हो जाएंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।